हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं रिवीजन सीरीज और ये फाइनल रिवीजन सीरीज है और वन शॉट है। मैं इसके बारे में पूरी डिटेल आपको दे चुका हूं, किस किस दिन कौन से कौन से क्लास चैप्टर की क्लास होगी, रिवीजन होगी, ये भी बता चुका हूं। तो आज से यानी कि 11, 12, 13 इन तीन दिन, 11 नवंबर, 12 नवंबर और 13 नवंबर। और मैं बता दूं क्लास आपको जो रिवीजन सीरीज है ये 12 से 25 नवंबर तक चलेगा, डेली शाम को 7 बजे, और जिसके अंदर मैं 13 क्लासेस के अंदर यानी 13 दिन के अंदर मैं आपका पूरा का पूरा जीरो टू एंड, एक ऐसा कॉर्नर नहीं होगा जो क्लास आपको समझ नहीं आएगा। ध्यान रखना, सारा कुछ अच्छे से समझ आएगा क्लास। इन तीन दिन में मैं कवर करूंगा फंडामेंटल्स, क्योंकि इसका क्लास ये थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है और मैं डीपली सिखाऊंगा आपको, इसके अंदर सारी चीजें अच्छे से रिवीजन करा दूंगा। आप आज आपको देखी पता चल ही जाएगा। बस आप सबसे कहूंगा ध्यान से वीडियो पूरा एंड तक देखना, एक भी चीज स्किप मत करना, एक नोटबुक अपने पास रखे रहना और उसके अंदर सारी चीजें वीडियो पॉज करके लिखते रहना, ताकि बिफोर एग्जाम जब आप जाओ तो आपको क्विक रिविजन के लिए उस नोटबुक का सहारा लेना पड़े, ना कि आप पूरी वीडियो दोबारा देखो। तो क्लास आप नोटबुक से आप सारा कुछ अच्छे से रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। फंडामेंटल, रेशियोज और शेयर्स, ये सारे के सारे होंगे तीन तीन पार्ट में, बाकी इनके अलावा सारे चैप्टर्स होंगे वन वन शॉट के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप। तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, सबसे पहली बात, पार्टनरशिप होता क्या है क्लास? एक रिलेशनशिप है कुछ लोगों के बीच। अब मिनिमम कितने पार्टनर हो सकते हैं? दो। मैक्सिमम कितने हो सकते हैं क्लास? 50। और जो मैक्सिमम 50 पार्टनर्स है ये कौन कहता है क्लास? पार्टनरशिप एक्ट 1932 कहता है? नहीं क्लास, ये कहता है कंपनीज एक्ट। कौन कहता है क्लास? कंपनीज एक्ट 2013। और जो रूल्स है क्लास वो 2014 के हैं, रूल नंबर 10। ये कहता है कि मैक्सिमम पार्टनर जो फिलहाल है वो 50 है, लेकिन क्लास इसे बढ़ाकर 100 भी किया जा सकता है। यानी companies act is more powerful than partnership act, और वो कहता है इसे बढ़ाकर 100 किया जा सकता है, लेकिन खुद भी अगर कंपनीज एक्ट चाहे तो क्लास इसे 100 से ज्यादा नहीं कर सकते। बट फिलहाल मिनिमम कितने हैं क्लास? 2 और मैक्सिमम है 50। और मान लेते हैं दो पार्टनर है ए और बी, तो ए और बी दोनों को अकेले अकेले तो पार्टनर कहा जाएगा, लेकिन दोनों को इंडिविजुअली का क्या कहा जाता है क्लास? फर्म कहा जाता है। सो पार्टनरशिप का मीनिंग क्या है? एक रिलेशनशिप है, किनके बीच? कुछ लोगों के बीच जो अग्री करते हैं। क्या अग्री करते हैं? वो शेयर करेंगे प्रॉफिट्स। किसका प्रॉफिट? किसी बिजनेस का, चाहे वो बिजनेस सब चला रहे हो या कोई एक चला रहा हो, सबके बिहाफ में। ओके, मैंने आप लोगों से कहा था क्लास कि ये रिवीजन है, तो मैं Complete Revision कराने वाला हूं। ये कोने कोने से क्वेश्चन उठाऊंगा क्लास, और कुछ क्वेश्चंस भी कराऊंगा, लगभग 15 क्वेश्चन जो है मैं कराऊंगा आपको इस पूरी फंडामेंटल चैप्टर्स के रिवीजन में। और उससे क्लास बाहर पेपर नहीं आएगा, इसकी मेरी गारंटी कि जितना मैं इस रिवीजन सीरीज में कवर करा दूंगा पूरा ए टू जेड। अगर इतने सारे बच्चे मेरी वीडियोस देख रहे हैं और मैं पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कुछ कह रहा हूं आके, तो कुछ सोच समझ के कह रहा हूं क्लास, अपने 10 साल के एक्सपीरियंस को लेकर।
एक भी क्वेश्चन क्लास मेरी रिवीजन से बाहर नहीं जाएगा। बस आपको क्या करना है, ध्यान से पूरा एंड तक अच्छे से रिवीजन कर लेना है। ओके, स्किप मत करना एक भी पार्ट, तीन पार्ट कर लो फंडामेंटल के, ऐसा बना दूंगा फंडामेंटल में कि goodwill, change in PSR, admission, shares, इस सब आप अपने आप ही देखोगे। ओके, तो अगर मैं पार्टनरशिप की बात करूं क्लास, जो भी मैं बता रहा हूं क्लास उससे बाहर नहीं जाएगा, जो मैं लिखवा रहा हूं, जो ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है। एसेंशियल फीचर्स यानी कि पार्टनरशिप करने के फीचर्स क्या क्या है, यानी क्या क्या चीजें जरूरी है पार्टनरशिप में। सबसे पहले बात टू और मोर पर्सन, क्योंकि ये पार्टनरशिप है, साझेदारी है, तो कम से कम दो होने चाहिए लोग क्लास, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, मैक्सिमम फिफ्टी। नेक्स्ट है क्लास अग्रीमेंट। पार्टनरशिप में पार्टनर्स के बीच एक अग्रीमेंट होता है। मान लो कि हम चार दोस्त हैं, भले ही हम कोई डीड नहीं बना रहे, जो डीड होता है ना पार्टनरशिप डीड, वो रिटर्न अग्रीमेंट होता है, हम कोई डीड नहीं बना रहे, लेकिन हाँ हम आपस में बात तो करेंगे ना भाई, यार कितना कितना प्रॉफिट हम हम बांटेंगे, लाइक हमने डिसाइड किया कि यार हम बराबर बराबर सब लोग बांटेंगे, तो यही एक अग्रीमेंट हो गया। ओरल भी हो सकता है और रिटर्न भी। और ऑब्वियस है क्लास जो हम बिजनेस करेंगे वो लॉफुल होना चाहिए, यानी क्लास वो इलीगल नहीं होना चाहिए, ड्रग्स का सप्लाई करने जैसा क्लास कोई बिजनेस नहीं होना चाहिए, या फिर क्लास किडनैपिंग, मर्डर या रॉबरी, ऐसी चीजें नहीं होंगी। ऑब्वियस हम पार्टनरशिप जो कर रहे हैं वो जिस एक लॉफुल काम को हम लोग करेंगे, जो क्लास मतलब कि लॉ हमें अलाउ करता है, लॉ हमें परमिशन देता है। प्रॉफिट शेयरिंग, हमारे बीच एक प्रॉफिट शेयरिंग होगी, जो भी एक प्रॉफिट शेयरिंग होगी, कैसे हम लोग प्रॉफिट्स को बांटेंगे, अगर नहीं होता तो इक्वली मान लेते हैं। म्यूचुअल एजेंसी, यहां से क्लास आप ध्यान रखना कि जो पार्टनर्स है, पार्टनर्स का आपस में और फर्म का, इनका जो रिलेशनशिप होता है ना, वो होता है प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप। ध्यान रखना क्लास, प्रिंसिपल और एजेंट, यानी कि पार्टनर्स और फर्म, इनके बीच प्रिंसिपल और एजेंट का रिलेशनशिप होता है। यानी कि अगर चार पार्टनर है ए बी सी डी, तो ये चारों एक दूसरे के एजेंट हैं। अगर बी कोई एक्टिविटी कर रहा है तो ऑब्वियस है ए सी डी ने बोला होगा, और डी कोई एक्टिविटी एक्टिविटी कर रहा है तो ए बी सी भी उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे। पार्टनरशिप में जो, जो क्लास लाइबिलिटी होती है पार्टनर्स की, पार्टनर्स की जो लाइबिलिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है। पार्टनर्स को अपना घर बार, अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी तक को भी बेचना पड़ जाएगा बिजनेस की लाइबिलिटी को पे करने के लिए। ओके, तो ये एबीसीडी चार पार्टनर्स हैं और चारों एक दूसरे के एजेंट हैं और चारों को मिलाकर कलेक्टिवली कहा जाता है class firm. Okay, next partnership deed. अच्छा, पार्टनरशिप डीड क्या है? सबसे पहली बात, क्या किसी भी फर्म को रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी है? नहीं, रजिस्ट्रेशन कराना बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है। विदाउट पार्टनरशिप एक्ट 1932 से रजिस्ट्रेशन लिए हुए भी आप पार्टनरशिप कर सकते हो। क्या पार्टनरशिप डीड बनाना कंपलसरी है? नो, पार्टनरशिप डीड बनाना भी कंपलसरी नहीं है। लेकिन पार्टनरशिप डीड अगर बनाते हो तो फ्यूचर में कोई लड़ाई झगड़ा अगर होगा तो आप डीड जो है उसको फॉलो कर सकते हो। तो पार्टनरशिप डीड है क्या बेटा? एक रिटर्न अग्रीमेंट है, बेसिकली एक रिटर्न अग्रीमेंट जिसके अंदर सारी टर्म्स ऑफ पार्टनरशिप लिखी रहती है, यानी कि पार्टनरशिप की सारी की सारी शर्तें जो हैं वो इसके अंदर लिखा रहता है, किसको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, किसको कितनी सैलरी मिलेगी, कोई एडमिट होगा तो क्या लेके आएगा, कोई छोड़ के जाएगा तो क्या क्या लेके जाएगा, क्लास पार्टनर्स ने कितना कितना कंट्रीब्यूशन किया, क्लास किसकी क्या ड्यूटी है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, किसको कितनी सैलरी मिलेगी, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितना होगा, इंटरेस्ट ऑन लोन कितना होगा, हर चीज आप पार्टनरशिप डीड में लिख देते हो ताकि अगर कोई भी समस्या आती है कल को तो हम डीड को देखकर क्लास आपस में जो डिस्प्यूट्स हैं उसको सुलझा सकते हैं। ओके, तो इसे कहते हैं क्लास पार्टनरशिप डीड। इसके अंदर क्लास क्या क्या लिखा रहता है वो सारा कुछ बता दिया मैंने, ये कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं है। और जो पार्टनरशिप एक्ट 1932 है उससे रजिस्ट्रेशन कराना भी कंपलसरी नहीं है। अगर दस, दस लोग मिलके क्लास एक बिल्डिंग खरीदते हैं 1 करोड़ का और 2 करोड़ का बेच के जो 1 करोड़ का मुनाफा है वो आपस में बांट लेते हैं, तो क्या ये पार्टनरशिप कहलाएगा? क्या यहाँ पे डीड बनाने की जरूरत पड़ेगी? नहीं, क्योंकि क्लास किसी भी, अ, चीज से प्रॉफिट कमा लेना ही पार्टनरशिप नहीं है, म्यूचुअल एजेंसी भी होनी चाहिए क्लास उसके साथ। यानी कि अगर कोई एक भी कोई काम करेगा तो सबके सब जो है वो लाइबल होने चाहिए, यानी कि पार्टनर्स और जो फर्म है इनके बीच एक एजेंट और क्लास प्रिंसिपल का रिलेशनशिप भी होना चाहिए। दूसरी बात, अ, 20 लोग एक चैरिटेबल ट्रस्ट चला रहे हैं तो क्या ये पार्टनरशिप है? नहीं बेटा, ये भी पार्टनरशिप नहीं है, क्योंकि चैरिटेबल ट्रस्ट जो है उसका मेन काम जो है वो मुनाफा कमाना नहीं होता, और पार्टनरशिप की डेफिनेशन में है कि वो प्रॉफिट्स को शेयर करेंगे। ओके, तो वो भी क्लास चैरिटेबल ट्रस्ट क्योंकि बिजनेस नहीं है कोई, तो हम उसे पार्टनरशिप नहीं मानेंगे। यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा पार्टनरशिप डीड अगर साइलेंट है तो, यानी कि अगर आपने पार्टनरशिप डीड नहीं बनाया या फिर डीड में आप वो चीज लिखनी भूल गए तो क्लास उस सिचुएशन में आप पार्टनरशिप एक्ट को अप्लाई करोगे। अगर आपने डीड नहीं बनाया तो आप पार्टनरशिप एक्ट को अप्लाई करोगे जो कि 1932 है। और पार्टनरशिप एक्ट कहता है कि कोई भी पार्टनर को ना ही इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, ना ही सैलरी मिलेगा, ना ही क्लास किसी पार्टनर को कोई भी कमीशन मिलेगा और ना ही किसी पार्टनर से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज किया जाएगा। तो क्या कहता है क्लास कि अगर डीड साइलेंट है तो सबसे पहली बात जो भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है पीएसआर वो इक्वली बटेगा, नहीं पार्टनर्स आपस में जो प्रॉफिट्स को शेयर करेंगे वो बराबर बराबर शेयर करेंगे, पहली बात। दूसरी बात कि अगर कोई भी, ये सब चीज तो क्लास मिलेगा ही नहीं, दूसरी बात तो यही हो गई। तीसरी बात क्या है क्लास कि अगर किसी पार्टनर ने लोन दिया है बिजनेस को तो वो उससे क्लास 6% का इंटरेस्ट चार्ज करेगा पर एनम, यानी कि पार्टनर्स जो है वो एंटाइटल है कि उन्होंने जो भी लोन फर्म को दिया है वो उससे 6% का इंटरेस्ट चार्ज कर सकते हैं। और ये चार्ज है मतलब अगर बिजनेस को लॉस होगा तो भी तुम्हें देना ही पड़ेगा, इंटरेस्ट और लोन जो है वो पार्टनर्स को देना ही देना है। लाइक मैं पार्टनर हूं, मैंने बिजनेस को कोई लोन दे दिया है, ठीक है, तो बिजनेस से मैं 6% का ब्याज लूंगा। अगर मुझे 7 चाहिए, 8 चाहिए, 4 चाहिए, 3 चाहिए, 9 चाहिए तो मैं डीड में लिखूंगा। लेकिन अगर डीड साइलेंट है तो पार्टनर को उसके लोन पे इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा। और ध्यान रखना ये लोन टू फर्म है क्लास, ये लोन टू फर्म, पार्टनर ने फर्म को दिया, लेकिन अगर लोन बाई फर्म फर्म ने पार्टनर को दिया तो नो इंटरेस्ट। ध्यान रखना, अगर डीड साइलेंट है, डीड अगर साइलेंट है और फर्म ने पार्टनर को कोई लोन दे दिया तो भैया उस पे पार्टनर कोई भी ब्याज नहीं भरेगा, ओके। लेकिन अगर डीड साइलेंट है, पार्टनर ने फर्म को दे दिया तो कहता है भैया मुझे छह परसेंट का इंटरेस्ट चाहिए ही चाहिए। तो ये तीन चीज ध्यान रखना क्लास, अगर आपकी डीड साइलेंट है तो ये तीन चीज एप्लीकेबल होगी। इसके अलावा एक फाइनल बात मैं बता रहा हूँ क्लास, आप ध्यान समझना, नहीं लिखा हो तो क्लास वीडियो पॉज करके लिख लो या स्क्रीनशॉट ले लो। अब एक बात और ध्यान रखना क्लास, साथ में क्या बता रहा हूँ क्लास आपको कि अगर मान लो डीड है, ध्यान समझना, अगर डीड है, डीड आपने बना रखा है और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपने बोला है दस परसेंट, तो ऑब्वियस है क्लास अगर लिखा है डीड में दस परसेंट तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दोगे दस परसेंट। लेकिन अगर प्रॉफिट्स इनअप्रोप्रिएट है, एक्ट कहता है कि अगर इनअप्रोप्रिएट, स्पेलिंग ठीक कर लो क्लास, इनअप्रोप्रिएट, अगर मान लो क्लास कि आपने डीड बना रखा है और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने की बात कही है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दोगे लेकिन प्रॉफिट के अंदर से दोगे। ध्यान रखना क्लास, एक चीज और, अगर क्लास डीड साइलेंट है तो interest on capital, salary and commission, ये जो भी चीज तुम दोगे, ये जो भी चीज तुम दोगे ये आउट ऑफ प्रॉफिट्स दोगे, यानी कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो, चाहे सैलरी हो, चाहे कमीशन हो, या प्रॉफिट्स के अंदर से ही दोगे, मतलब कि ये सारी चीज प्रॉफिट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अगर प्रॉफिट इनअप्रोप्रिएट है तो आप इन तीनों को जो भी कुछ दे रहे हो उसी की रेशियो में प्रॉफिट्स को आप क्या करोगे, बांट दोगे। तो इसके लिए कुछ क्वेश्चन है जो मैं क्लास आगे डिस्कस करूंगा। मैं फाइनली बता रहा हूं, अगर डीड साइलेंट है तो interest on capital, salary, commission, IOD वगैरह कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ पीएसआर इक्वल होगा। और क्लास जो इंटरेस्ट लोन है वो छह परसेंट अगर पार्टनर ने लोन दिया है तो, और प्रॉफिट, प्रॉफिट जो है उसके अंदर से ही आपको interest on capital, salary, commission वगैरह देना है पार्टनर्स को, ये आप ध्यान रखना अगर डीड साइलेंट होता है तो, ठीक है। दूसरी बात, पी एंड एल एप्रोप्रिएशन का फॉर्मेट आपको पता होना चाहिए। तो बाई साइड लिखते हैं, देखो प्रॉफिट्स को बांटने के लिए, प्रॉफिट की डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कौन सा अकाउंट बनाया जाता है, profit and loss appropriation account. और ये पी एंड एल अकाउंट का एक्सटेंशन है, यानी कि पी एंड एल अकाउंट के बाद जो अकाउंट बनता है वो बनता है class profit and loss appropriation account. और सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं class by P by P and L account, यानी कि ये नेट प्रॉफिट है। पार्टनर से हम लोग क्या लेते हैं क्लास, यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग चार्ज करते हैं। वैसे तो फॉर्मेट से बहुत कम चांस है, लेकिन हाँ आपको पता जरूर होना चाहिए कि फॉर्मेट बनता कैसे है। इसी तरीके से डेबिट साइड हम लिखते हैं टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जिस जिस पार्टनर का इंटरेस्ट है, टू सैलरी जिसकी सैलरी है, क्योंकि ये अकाउंट साल में एक बार बनता है तो सैलरी कमीशन वगैरह जब सब जो भी हम देते हैं क्लास साल का ही देते हैं, ठीक है। ये एबीसी हो गया। थोड़ा सा प्रॉफिट हम लोग क्लास रिजर्व में बचा लेते हैं, वो प्रॉफिट जो हम बांट नहीं रहे, बस हम बना रहे हैं, रिजर्व में रख रहे हैं कि आने वाले टाइम में कभी भी क्लास कोई अनहैपनिंग होगी, मिस हैपनिंग होगी, वहां पे यूज करेंगे।
बाकी इधर से सब कुछ इधर घटा देंगे तो यहाँ जो भी बचेगा वो आएगा टू डिविजिबल प्रॉफिट, और ये कैपिटल या करंट अकाउंट में चला जाएगा एबीसी के अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, और रेशियो नहीं दिया होता तो उसे इक्वल मानते हैं। और इधर आएगा बाय डिविजिबल लॉस, ये भी ट्रांसफर कर देंगे कैपिटल या करंट अकाउंट में एबीसी। अब ये करंट का क्या माजरा है ये आगे समझाऊंगा आपको। ये अप्रोप्रिएशन का फॉर्मेट हो गया। सर आप फॉर्मेट क्यों बता रहे हो, तो हमको आता है, बहुत बेसिक चीज है, सब बच्चों को पता होगा, बट इसलिए बता रहा हूँ, कई बार क्वेश्चन पूछ, पूछ लेता है आपसे कि आ, ये चीज अप्रोप्रिएशन में किस साइड आएगी, ट्रू फॉल्स में, असर्शन रीजन में, कहीं भी पूछ सकता है, या ये चीज अप्रोप्रिएशन में किधर आएगा, ये चीज अप्रोप्रिएशन में किधर आएगा। और ये जो नेट प्रॉफिट हम लोग लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पे जो भी हम लोग नेट प्रॉफिट लेते हैं क्लास, ये वो प्रॉफिट है जो पी एंड एल अकाउंट से उठ के आया हुआ है। कहां से उठ के आया हुआ है? पी एंड एल अकाउंट से। ओके, तो ये फॉर्मेट आपको पता है। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है, जरा हम लोग कर लेते हैं क्लास, क्योंकि ये सीबीएसई के सैंपल पेपर से क्वेश्चन लिया है, मुझे ये क्वेश्चन अच्छा लगा तो एक बार मैं आपको क्वेश्चन जरूर कराऊंगा पूरा का पूरा। और एक बात ध्यान रखना क्लास कि जो मैं ये रिवीजन की तीन वीडियोस बना रहा हूं तीन पार्ट में, आज ग्यारह, बारह और तेरह को, इसके अंदर फंडामेंटल का एक एक सिंगल पॉइंट कवर होगा। तो अगर आपको लग रहा है सर अभी ये रह गया तो वो आगे आ जाएगा, डोंट वरी, ओके, बिल्कुल टेंशन ना लो क्लास, सब मुझे पता है अच्छे से। अभय और क्लास बल्दविन दो पार्टनर है क्लास, इनकी रेशियो है three ratio one. On thirty first March twenty twenty one the firm का नेट प्रॉफिट है एक लाख पच्चीस हजार। मतलब मैं रफ में एक पिन अकाउंट बनाऊंगा तो यहाँ लिखूंगा कितना, एक लाख पच्चीस हजार, क्योंकि मुझे रफ में ही बनाना है। टिक मार्क है, चार ऑप्शन टिक करना है, रफ में कुछ भी करो यहाँ पे टिक कर देना बस। और एमसी जो कैसे भरना है वो एमआर शीट वो मैं बता चुका हूँ पहले वीडियो बना के आपको। दी पार्टनरशिप डीड कहता है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है वो पंद्रह और दस हजार है, तो यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लिख दो पंद्रह हजार और दस हजार, ठीक है। आगे क्या लिखा है, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग है छह हजार और चार हजार, इधर आएगा इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग छह हजार और चार हजार। Abhay is also entitled commission ten percent और नेट डिविजिबल प्रॉफिट। अगर क्वेश्चन कहता कि अभय को दस परसेंट कमीशन प्रॉफिट पे मिलेगा तो अभय को कमीशन मिलता बारह हजार पांच सौ रुपए, एक लाख पच्चीस हजार का दस परसेंट। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या बोला है कि अभय को जो है वो नेट डिविजिबल प्रॉफिट लास्ट में जो आएगा उसका कमीशन मिलेगा। तो यहाँ पे एक पच्चीस प्लस दस ये टोटल आ गया एक लाख पैंतीस, टोटल आ गया एक लाख पैंतीस, एक पैंतीस में से पच्चीस चला गया तो बचा एक लाख दस हजार। ये आया आपका डिविजिबल प्रॉफिट। लेकिन इसमें से तुम्हें कमीशन भी तो घटाना है और उसके बाद जो आएगा वो आएगा नेट डिविजिबल प्रॉफिट। तो इसका आप दस अपॉन एक सौ दस करोगे तो दस अपॉन एक सौ दस जैसी करोगे क्लास तो ये दस हजार का आ जाएगा कमीशन। तो अगर तुम्हें इस क्वेश्चन में कमीशन पूछे अभय का तो आंसर आएगा दस हजार। लेकिन क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है class, calculate profit to be transfer to partners capital account, capital account में कितना प्रॉफिट जाएगा, तो एक पैंतीस में से ये पैंतीस चला गया तो एक लाख रुपए जो है वो नेट डिविजिबल प्रॉफिट आ गया क्लास, और वो कहां पे जाएगा क्लास, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। और तुम्हें क्वेश्चन क्या कह रहा था, नेट डिविजिबल प्रॉफिट का दस परसेंट जो है वो कमीशन आएगा अभय का, तो एक लाख का दस परसेंट देख लो क्लास, कमीशन भी दस हजार ही है, यानी कि हमारा क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है। तो आप यहाँ सब कुछ माइनस करके एक लाख रुपए जो है कैपिटल अकाउंट बांट दोगे और सही ऑप्शन जो है वो एक लाख भी है। तो जो जो बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन भी है ना कॉन्सेप्ट से मैच करते मैं वो भी रख रहा हूं यहाँ पे।
वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी और आप सब लोगों ने खुद ही कहा था सर वीडियो लंबी हो जाएगी चलेगा, बट कॉन्सेप्ट मिस नहीं होना चाहिए, तो मैं उसी पे काम कर रहा हूँ। टाइमिंग पे बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा कि बच्चे लंबी वीडियोस नहीं देखते, मेरा फायदा होगा नहीं होगा, व्यूज बढ़ेंगे नहीं बढ़ेंगे, इन सबसे मुझे कोई लेना देना नहीं है। फिलहाल मेरा सिर्फ एक ही मोटो है, Term 1 में आप सबको अच्छे से अच्छे नंबर दिलाना। कोशिश है 40 से पूरे 40 की, ठीक है। जो पूरा अच्छे से पढ़ेगा वो 40 लाएगा, जो थोड़ा कम पढ़ेगा तो ऑब्वियस थोड़े कम नंबर आएंगे। तो ध्यान से इस रिवीजन सीरीज में मैंने जी जान लगा दी अपनी, प्लीज इसको पूरा पार्ट देखना एंड तक, ठीक है। मतलब ये 25 तारीख तक देखना क्लास एंड तक, कुछ भी चीज स्किप मत करना। तो क्वेश्चन एक ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी चीज किस साइड आती है किस अकाउंट में। तो मैं बता दूं कि पी एंड एल एप्रोप्रिएशन में जो भी चीज डेबिट साइड आता है वही कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट आता है, और एप्रोप्रिएशन में जो क्रेडिट आता है वो कैपिटल अकाउंट में कहां पे आता है, डेबिट साइड आता है, ठीक है। कैपिटल और करंट का तो क्लास ये सिस्टम है, अगर क्वेश्चन कह रहा है फिक्स मेथड है तो सारी चीजें क्लास कहां पे जाएंगी, करंट अकाउंट में। क्वेश्चन कह रहा है फ्लक्चुएटिंग मेथड है तो सारी चीजें कहां जाएंगी क्लास, कैपिटल अकाउंट में। फिक्स मेथड में सब कुछ करंट अकाउंट में, फ्लक्चुएटिंग मेथड में सब कुछ कैपिटल अकाउंट में चला जाता है। और क्वेश्चन अगर साइलेंट है, वो नहीं बता रहा फिक्स्ड और फ्लक्चुएटिंग, तो हम क्या मानते हैं बेटा, तो हम फ्लक्चुएटिंग मानते हैं और सारी चीजें कैपिटल अकाउंट में भेजते हैं। जो अप्रोप्रिएशन में डेबिट आता है वो कैपिटल में क्रेडिट, जो अप्रोप्रिएशन में क्रेडिट आता है वो कैपिटल में डेबिट। ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। दूसरी बात, अगर फिक्स मेथड है और आप करंट अकाउंट बनाते हो तो एडिशनल कैपिटल और विड्रॉ ऑफ कैपिटल नहीं आता उसके अंदर, वो कैपिटल में आता है। और फ्लक्चुएटिंग में सब कुछ ही कैपिटल के अंदर आता है क्योंकि एक ही अकाउंट है, जो भी कुछ है सब कैपिटल में आएगा। लेकिन फिक्स मेथड में दो अकाउंट बनते हैं, करंट और कैपिटल। तो करंट में सब कुछ आता है, बस एडिशनल कैपिटल और विड्रॉ ऑफ कैपिटल जो है वो कैपिटल में आता है, कैपिटल अकाउंट के अंदर, बाकी सब करंट अकाउंट के अंदर आता है। तो ये बात आप ध्यान रखना कि क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि आईओसी अप्रोप्रिएशन में किधर आता है, कैपिटल में किधर आता है, आईओडी किधर आता है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो बी केयरफुल क्लास। जैसे ये क्वेश्चन है, यहाँ पे देखो सीबीएसई के सैंपल पेपर से लिया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि मैं उसी पे ट्रस्ट करता हूँ। Which of the following is true regarding the salary. तो सैलरी कहाँ पे आता है मुझे बताओ क्लास, अप्रोप्रिएशन में डेबिट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट, ठीक है। अगर फ्लक्चुएटिंग है, अगर फिक्स्ड होता तो करंट में क्रेडिट आता। तो एक ऑप्शन क्या है, डेबिट ऑफ पार्टनर लोन, लोन कहां से आ गया, debit of P and L, P and L में नहीं आता, debit of P and L appropriation सही है, and credit of partners current, बेटा करंट में नहीं आएगा क्योंकि फ्लक्चुएटिंग मेथड में कैपिटल में जाता है। तो debit of P and L appropriation and credit of partners capital account. तो ढंग से पढ़ना, अगर तुम जल्दीबाजी में आके शुरू में ही किसी पे टिक कर दोगे तो गलत हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सी चीज कहां पे आती है। तो अभी अभी सैलरी का था, क्या पता आपको आईओडी का पूछ ले, आपको सैलरी के बाद कमीशन पूछ ले, आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पूछ ले। तो अप्रोप्रिएशन में डेबिट और कैपिटल में क्रेडिट। अगर ये फिक्स लिखा होता तो करंट में क्रेडिट होता, अगर ये फिक्स लिखा होता तो मैं सी ऑप्शन पे टिक करता। ओके, नेक्स्ट है क्लास पार्टनर्स और करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट के बैलेंसेस। ध्यान से मेरी बात सुनना, फिक्स मेथड के अंदर दो अकाउंट बनता है, पहला पार्टनर्स करंट अकाउंट और फ्लक्चुएटिंग के अंदर बनता है class partners capital account. Sorry, fix के अंदर दो बनता है, करंट और कैपिटल, और फ्लक्चुएटिंग के अंदर एक ही बनता है बस, फ्लक्चुएटिंग के अंदर एक ही बनता है क्या, वो बनता है क्लास पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। ठीक है, फिक्स मेथड के अंदर करंट और कैपिटल दोनों बनेगा और फ्लक्चुएटिंग के अंदर खाली कैपिटल। तो ये जो फ्लक्चुएटिंग का कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है, इसका डेबिट और क्रेडिट कोई भी बैलेंस हो सकता है। डेबिट बैलेंस का मतलब क्या होता है, बाय बैलेंस सीडी, और जो क्रेडिट बैलेंस है उसका मतलब होता है टू बैलेंस सीडी। तो जब आप फ्लक्चुएटिंग मेथड फॉलो कर रहे हो तो करंट अकाउंट का डेबिट क्रेडिट कोई भी बैलेंस हो सकता है। लेकिन अगर आप, या फिर नील बैलेंस तो किसी का भी नील हो सकता है, नील जीरो तो किसी का भी आ सकता है, सबका जीरो आ सकता है बैलेंस। अगर आप फिक्स मेथड फॉलो कर रहे हो तो करंट अकाउंट का भी डेबिट और क्रेडिट कोई भी बैलेंस हो सकता है। आप अगर करंट अकाउंट बनाते हो फिक्स मेथड में तो उसका भी डेबिट बैलेंस यानी कि by balance CD, credit balance यानी कि टू बैलेंस सीडी, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर आप फिक्स मेथड फॉलो कर रहे हो और फिक्स मेथड का आप कैपिटल अकाउंट बनाते हो तो इसका हमेशा और हमेशा क्रेडिट बैलेंस ही होगा। बेटा क्रेडिट बैलेंस का मतलब होता है to balance CD, credit side ज्यादा है तभी डेबिट साइड बच रहा है बैलेंस। यानी कि किसी भी अकाउंट का बैलेंस डेबिट क्रेडिट दोनों हो सकता है, लेकिन only and only fix method में करंट अकाउंट का बैलेंस हमेशा और हमेशा क्रेडिट बैलेंस होगा, यानी क्रेडिट साइड ज़्यादा होगा, बिकॉज आपने जितना पैसा लगाया है आप उससे ज़्यादा निकाल नहीं सकते। अगर मैं एक लाख रुपए बिजनेस में लगा रहा हूँ तो मैं डेढ़ लाख रुपए विड्रॉ नहीं कर सकता। तो ये चीज़ क्लास आपको ध्यान रखनी है। ये बेसिक बेसिक पॉइंट से घुमा घुमा के वन वन मार्क में क्लास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मैंने सारी चीज़ें कवर कर रखी हैं। आई होप क्लास आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से कवर कर लोगे और बिफोर एग्जाम देख के जरूर जाओगे, नोट अपने जरूर बना रहे होगे। प्रॉफिट्स आर इनअप्रोप्रिएट देन, तो मैंने क्या बोला, मान लो ए है बी है, ठीक है, आपके पास प्रॉफिट है पचास हजार, ठीक है, ध्यान समझना, आपके पास प्रॉफिट्स कितने का है, पचास हजार का है, और ए और बी को जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलता है वो कितना मिलता है क्लास, तीस हजार और मान लेते हैं क्लास सत्तर हजार, ठीक है। ए और बी को जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलता है तीस हजार सत्तर हजार, ठीक है, मतलब क्वेश्चन कह रहा था कि जो भी इंटरेस्ट है वो तीस सत्तर है और प्रॉफिट पचास हजार का है। तो एक बात बताओ क्लास, क्या आप इस पचास हजार से एक लाख रुपए का इंटरेस्ट दे सकते हो? नहीं दे सकते। तो उस सिचुएशन में तुम क्या करोगे, दोनों को जो मिल रहा है वो तीस और सत्तर है, तो तीस और सत्तर का आप रेशियो बनाओगे तो आएगा थ्री रेशियो सेवन। तो जो भी प्रॉफिट है उसका थ्री बाई टेन ए को मिलेगा और जो भी प्रॉफिट है उसका सेवन बाई टेन जो है वो बी को मिलेगा। तो पांच तीय पंद्रह और पांच इंटू सात पैंतीस।
तो यानी कि अगर कभी प्रॉफिट इनअप्रोप्रिएट है, प्रॉफिट तुम्हारे पास अप्रोप्रिएट नहीं है, तुम लॉस मत कर देना। जनरली आप पीएनएल अप्रोप्रिएशन बनाते, 1 लाख इधर लिखते, 50 उधर, और बैलेंसिंग फिगर को 50,000 डिविजिबल लॉस लिख के और बी में बांट देते, जो भी उनकी रेशियो है, नहीं है तो इक्वल। लेकिन ऐसा नहीं करना, अगर प्रॉफिट इनअप्रोप्रिएट है तो आपको क्लास दोनों को जो मिल रहा है उसकी रेशियो में उसे प्रॉफिट को बांट दोगे। मतलब क्वेश्चन रेशियो पूछेगा तो three ratio seven correct answer होगा। क्वेश्चन पूछेगा अमाउंट कितना है तो 15 और 35। लेकिन अगर कभी क्वेश्चन ये कह दे कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या है क्लास, चार्ज है, चार्ज है इन द सेंस कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना ही देना है, पूरा का पूरा जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वो आपको देना ही देना है। तो इस सिचुएशन में जो ए और बी को जो इंटरेस्ट मिलेगा वो 15 और 35 नहीं मिलेगा, फिर तो पूरा 30 और 70 मिलेगा, 30,000 और 70,000 पूरा मिलेगा, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या है, चार्ज है, देना ही देना है। अगर आपको लॉस हो जाता है तो भी तुम्हें इंटरेस्ट पूरा का पूरा देना है, ठीक है। चार्ज क्या है, अप्रोप्रिएशन क्या है, है आगे, so don't worry, okay, patience रखो, आज सब आएगा। अब उसी बेसिस पे एक सैंपल पेपर का क्वेश्चन उठा लिया है क्लास मैंने, और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मिकी, टॉम, जेरी तीन पार्टनर है। कौन कौन है क्लास? मिकी, टॉम और जेरी। और on thirty first March twenty twenty one their books reflected net profit two lakh ten thousand, दो लाख दस हजार का प्रॉफिट है। As partners the terms of partnership, interest on capital कितना है ऑलरेडी निकाल के दे रखा है। पेपर में जो क्वेश्चन पूछता है ना बिल्कुल करेक्ट होता है क्लास, और कोई उसमें इलॉजिकल चीजें नहीं होती। जैसा अलग अलग सैंपल पेपर में बेमतलब की चीजें दी होती हैं, बेमतलब क्वेश्चंस दिए होते हैं, ये सब क्वेश्चंस बहुत परफेक्ट है। Beside this salary sixty thousand each payable to Mickey and Tom. तो मिकी और टॉम को 60,000 की सैलरी मिल रही है, पर एनम है, तो मुझे कोई भी मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है। Calculate the ratio in which profit would be appropriated. देखो नॉर्मली प्रॉफिट जो है वो किस रेशियो में बढ़ता है, जिस रेशियो में दे रखा है, प्रॉफिट 5 3 2 में ही बटेगा। लेकिन इस क्वेश्चन में प्रॉफिट इनअप्रोप्रिएट है। कैसे सर आपको कैसे पता चला? क्योंकि बेटा ये तो 1,40,000 हो गया, ये 1,20,000 हो गया और ये हो गया 40,000। तो इन तीनों को अगर मैं जोड़ूं तो ये तो क्लास 2,10,000 से ज़्यादा हो गया, प्रॉफिट दो लाख दस का है, और ये तो 2,60,000 तो ऐसे ही हो गया, 3 लाख हो गए। तो, तो इसीलिए आप इस जो 2,10,000 है उन्हें किस रेशियो में बांटोगे बेटा? कैपिटल रेशियो में नहीं, जो तीनों को मिल रहा है, ये मिल रहा है, ये और ये, इसकी रेशियो में बांटोगे। 4 जीरो कटोगे ऐसे, तो क्या बचा क्लास? 14, 12 और 4, ठीक है। तो इसे काटोगे तो 2 से 7, 6 और 2, चेक करो 7 6 2, C option is correct. तो आप इसे 7 6 2 रेशियो में बांटोगे। यानी कि अगर कभी भी प्रॉफिट इनअप्रोप्रिएट हो, प्रॉफिट कम हो, तो पार्टनर को जो कुछ मिल रहा है, चाहे वो इंटरेस्ट कैपिटल, सैलरी, कमीशन जो भी मिल रहा है, इनको जोड़कर जो रेशियो बनेगी उस रेशियो में बटेगा। कई बार बच्चे बोलते हैं सर आप कैपिटल की रेशियो में बांट दो, बेटा अगर इसमें कैपिटल खाली है फिर तो आप कैपिटल रेशियो में बांट सकते हो, लेकिन अगर इसमें सैलरी भी है तो बेटा फिर आप सैलरी को जोड़ के जो आएगा उसकी रेशियो में बांटना है, जैसे मैंने आपको कहा था अभी। लेकिन अगर इसमें कहता है कि interest on capital salary is a charge, तो जो चीज चार्ज है इसका मतलब फिर तो देना ही देना है, भले बिजनेस को लॉस ही क्यों ना हो जाए। तो बेटा इस क्वेश्चन से जरूर पूछेगा, तो आप प्लीज इस क्वेश्चन को स्किप मत करना, जरूर आपसे पूछेगा। ओके, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट का क्या मतलब होता है बेटा? जो पी एंड एल अकाउंट के डेबिट साइड आता है, जो भी ऐसी चीज है जो पार्टनर्स को पूरा का पूरा देना है, लाइक, uh, क्लास सैलरी वर्कर्स की देनी है, कमीशन देना है मैनेजर को, ठीक है, इंटरेस्ट देना है लोन पे, क्लास रेंट है, इंश्योरेंस है, ये सब चीज होता है चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट। चार्ज का मतलब चार्ज किया जा रहा है किस पे, प्रॉफिट्स पे, यानी जो प्रॉफिट को कम कर रहा है। ड्यूरिंग कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट, ये प्रॉफिट निकालते वक्त यूज किया जाता है, इसको बोलते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट। और जब प्रॉफिट निकल जाता है, जब प्रॉफिट निकल जाता है तो प्रॉफिट में से हम पार्टनर्स को सैलरी दे रहे हैं, पार्टनर्स को कमीशन दे रहे हैं। देखो वर्कर की सैलरी क्या है, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, यानी कि पी एंड एल अकाउंट में आता है 11th में डेबिट साइड। लेकिन पार्टनर्स की सैलरी क्या है क्लास, अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। तो जो जो आपने पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में डेबिट साइड देखा है, लिखा है, वो अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट है। और जो जो चीजें क्लास आपने अप्रोप्रिएशन के डेबिट साइड लिखा वो अप्रोप्रिएशन, और जो पी एंड एल के डेबिट साइड लिखा वो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है। तो जनरली तीन चीजें ऐसी होती हैं क्लास जो आप, अ, जिससे मतलब जिसमें कंफ्यूजन रहता है बच्चों को, तो बता दूं सबसे पहली बात, ये जो अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट है वो अप्रोप्रिएशन में आता है डेबिट साइड, और जो चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है वो पी एंड एल में आता है, किस साइड, डेबिट साइड। तो आप P and L appropriation account जब बनाते हो ना, तो बाई पी एंड एल यहाँ नेट प्रॉफिट लिखते हो ना फॉर्मेट में, अभी बताया मैंने आपको, इसमें से आप तीन चीजें माइनस करोगे, ध्यान रखना। क्यों तीन चीजों को माइनस करोगे? क्योंकि ये पी एंड एल अप्रोप्रिएशन का नहीं है। तो सर आप क्यों लिख रहे हो? क्योंकि मैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में लिख नहीं रहा, मैं अंदर इनर कॉलम के अंदर इसे बस माइनस कर दे रहा हूं, क्योंकि मुझे दोबारा पी एंड एल अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये तीनों चीजें पी एंड एल अकाउंट का पार्ट है। किसका पार्ट है? पी एंड एल अकाउंट का। क्यों? क्योंकि ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है। क्या है क्लास? Charge against profit. इनकी जगह कहां है बेटा? इनकी जगह है पी एंड एल अकाउंट में, ना कि पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में। बट क्योंकि मेरे को पी एंड एल नहीं बनाना है तो मैं अप्रोप्रिएशन में नेट प्रॉफिट से तीन चीजें माइनस करता हूं। सबसे पहला मैनेजर कमीशन, क्योंकि मैनेजर पार्टनर नहीं है तो मैनेजर का कमीशन जो है ये नेट प्रॉफिट से माइनस हो जाएगा। मैनेजर एक एम्प्लॉय है, उसका कमीशन चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट होता है, पूरा का पूरा देना है। Rent paid to a partner, अगर किसी पार्टनर ने तुम्हें कोई बिल्डिंग दी है तो उसका जो रेंट है वो भी क्लास चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है। अगर पार्टनर ने बिल्डिंग नहीं दी होती, किसी और से आप बिल्डिंग लेते तो आप उसको रेंट देते ना पूरा का पूरा। तो इसीलिए क्लास जो भी पार्टनर है उसका जो रेंट बनता है वो तीनों पार्टनर इंक्लूडिंग हिमसेल्फ, वो खुद भी कलेक्ट करेगा। कलेक्ट करने के बाद रेंट बनेगा, रेंट पेड टू पार्टनर। मैं एग्जांपल देता हूं आपको। एबीसी तीन पार्टनर है, बी कहता है यार तुम बाहर कहीं से किराए पे क्यों लोगे बिल्डिंग, मेरी बिल्डिंग है, मेरी बिल्डिंग का किराया साठ हजार है, मैं किराएदार को खाली कर देता हूं और हम लोग मिलकर अपनी बिल्डिंग पे काम करेंगे। तो ये जो साठ हजार का किराया बी को भरना है हर साल का, वो खाली ए और सी थोड़ी भरेंगे, वो एबीसी तीनों कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे। इसीलिए चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है जहां सबका हिस्सा बनता है तीनों पार्टनर का। Interest on loan to partner, सेम क्लास अगर आप पार्टनर को कोई भी इंटरेस्ट ऑन लोन देते हो तो वो भी क्लास यहाँ से क्या होगा, माइनस होगा और ये बनेगा क्लास आपका टोटल, ये आएगा बाहर नेट प्रॉफिट। तो इन्हीं तीन चीज को बेसिकली इस चैप्टर में कहा गया है चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, जो प्रॉफिट्स को कम करते हैं, जिनकी जगह actual P and L account के डेबिट साइड है, जिन्हें देना ही देना है, भले ही प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, चार्ज है मतलब देना ही देना है, even in case of loss. ध्यान रखना ये तीनों चीजें जो हैं provide even in case of loss, ठीक है, provide even in case of loss, ध्यान रखना। अगर आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है तो आपको पूरा एकदम मक्खन की तरह समझ आ रहा होगा। वीडियो को लाइक करके अपने क्लास के एक एक बच्चे से, अपने क्लासमेट, भाई बहन, दोस्त, हर जगह व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, हर जगह शेयर कर दो वीडियो को। अगर आपको लग रहा है कि मैं आपके Term 1 की बहुत अच्छे से रिवीजन फ्री ऑफ कॉस्ट करा पा रहा हूँ तो प्लीज़ यार सपोर्ट करने के लिए चैनल को शेयर जरूर करें। आपके एक शेयर से मुझे मोटिवेशन मिलता है कंटिन्यूसली आपके लिए और अच्छे से मेहनत करने के लिए। ओके, तो ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट और अप्रोप्रिएशन प्रॉफिट ये अच्छे से कर लेना। तो यहाँ पे क्लास हम पहला पार्ट स्टॉप करते हैं, आप इस पहले पार्ट के Notes अच्छे से बना लेना। अगले पार्ट के अंदर क्लास हम बहुत सारी और चीज़ों को सीखेंगे, इंटरेस्ट ड्राइंग सीखेंगे, manager commission, interest on capital, then third part के अंदर हम गारंटी सीखेंगे और पास्ट एडजस्टमेंट सीखेंगे। मैं इतना कह सकता हूं कि मैंने जो ये बनाया है आपके लिए सीरीज, एक एक कोने से क्वेश्चन उठाया, एक एक कोने से टॉपिक उठाया, कुछ भी छूटा नहीं है, चाहे वो थियोरी हो, चाहे वो न्यूमेरिकल हो, चाहे प्रैक्टिकल हो, कॉन्सेप्चुअल बेस हो, हर तरीके क्वेश्चन है। ये अगर नॉलेज आपको है तो आप असर्शन, रीजन और केस बेस्ड क्वेश्चन भी बना लोगे। सपोर्ट करने के लिए क्लास आपको दो काम करना है। सबसे पहले इस जितना मैंने पढ़ाया उसको अच्छे से सीख लो, कॉपी में Notes बना के अच्छे से दिमाग में सेट कर लो, हार्डली आधा एक घंटा लगेगा। और अपने क्लास मतलब मुझे सपोर्ट करने के लिए क्लास अपने इंस्टाग्राम, अपने क्लास व्हाट्सएप, ट्विटर, जहां भी आप शेयर कर सकते हो वीडियो को शेयर करो। ये रिवीजन सीरीज 11 तारीख से लेकर 25 तारीख तक चल रहा है पूरे नवंबर में, और कंप्लीट हम इसके अंदर रिवीजन करेंगे पूरे ACCOUNTS का। आई होप आप सपोर्ट करोगे, लाइक करोगे, शेयर करोगे, कमेंट करके बताना क्लास आज की क्लास कैसी लगी, कुछ सीखने को मिला कि नहीं, और जो भी आपने नई चीज आप सीखी तो प्लीज कमेंट सेक्शन में उसे रिवीजन भी कर लो लिख के। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।